आज मैं आपके साथ चिकन की एक बहुत ही अनोखी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। काफ़ी ज़्यादा टेस्टी चिकन बनके तैयार होता है और साथ में इसके एक स्पेशल मसाला भी बनाएंगे। एक बार आपने इस तरीके से चिकन खा लिया तो हमेशा इसी तरीके से बनाएंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा एंड ऐसी और रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो kadai chicken बनाने के लिए सबसे पहले कुछ खड़े मसाले चाहिए होंगे। तो यहाँ हमने लिया है Sabut Lal mirch, धनिया, Sabut Kali mirch, चार पांच इलायची, Dalchini, Zeera, एक star anise, दो लौंग और वन टीस्पून Sauf. सबसे पहले इन सारे मसालों को रोस्ट करना है। तो एक कढ़ाई में सारे मसाले डाल दिए हैं, इन्हें लो फ्लेम पे रोस्ट कर लेंगे। थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे इसमें काफ़ी अच्छा अरोमा आने लगेगा, तो मतलब आपके मसाले अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। फ्लेम बंद कर देंगे। सारे मसालों को एक ब्लेंडर में डाल के दरदरा पाउडर बना के तैयार कर लेंगे। अब एक कढ़ाई में तेल डालेंगे। यहाँ हमने रिफाइंड और सरसों का तेल दोनों को मिक्स कर लिया था और इसमें ऐड करा है। आप चाहें तो यहाँ सिर्फ रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। तेल को थोड़ा गर्म हो जाने देंगे, फिर इसमें चिकन जाएगा। तो यहाँ हमने एक किलो चिकन लिया है। चिकन को प्रॉपरली धो लेना है, उसके बाद छन्नी में डाल के थोड़ी देर छोड़ना है ताकि इसमें से बिल्कुल पानी निकल जाए। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है, इसमें चिकन डालेंगे। अब यहाँ पे ना चिकन कढ़ाई से चिपक जाता है तो डरना नहीं है, इसे थोड़ी देर ना ऐसे ही छोड़ देंगे। थोड़ी देर बाद जब चिकन पानी छोड़ने लगेगा तो ये अपने आप ही कढ़ाई से निकल जाएगा। अगर आप चिकन को डालते ही इसे चलाना शुरू कर देंगे तो कढ़ाई से चिपकने की वजह से ये टूट भी सकता है, तो इसे आराम आराम से चलाना है। भूनते वक्त ही इसमें एक तेज़पत्ता भी डालेंगे और चिकन को तब तक पकाना है जब तक ये लाइट ब्राउन कलर ना आ जाए। तो चिकन को हमने लगभग दो तीन मिनट भुना है। इसके बाद इसमें जाएगा अदरक लहसुन का पेस्ट। तो इसमें लगभग थ्री टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट जाएगा और अब इसे तब तक भुनना है जब तक कि अदरक लहसुन की रॉ स्मेल ना चली जाए। तो ये देखिए चिकन को हमने मीडियम फ्लेम पे लगभग पाँच मिनट के लिए भून लिया है और टाइम है इसमें टमाटर ऐड करने का। तो इन टमाटरों को बीच से कट करके टू हाफ्स में डिवाइड कर देंगे और टमाटर डाल के इसे गलाने के लिए ऊपर से नमक डाल देंगे। अब ढक के टमाटरों को गल जाने तक पकाना है। तो ये देखिए अब टमाटर अच्छे से गल चुके हैं, इसकी स्किन निकाल लेंगे। गलाने से टमाटर का छिलका काफ़ी आसानी से निकल जाता है। तो इस तरीके से हमने सारा छिलका निकाल दिया है टमाटर का। अब इसी कढ़ाई में चिकन को एक साइड करके सारे टमाटरों को मैश करना है। आप किसी भी चम्मच का यूज़ करके टमाटर को मैश कर सकते हैं। टमाटर पहले से ही गले हुए हैं तो काफ़ी आसानी से ही मैश हो जाएंगे। तो ये देखिए सारे टमाटर मैश हो चुके हैं। अब इसमें कुछ मसाले जाएंगे। कलर के लिए इसमें वन टेबलस्पून Kashmiri lal mirch powder जाएगा, वन टेबलस्पून धनिया पाउडर जाएगा और वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर। अब ज़्यादा कुछ नहीं करना आपको, बस ये सारी चीज़ें मिक्स करके मसालों को अच्छे से भून लेना है चिकन के साथ। फ्लेम बिल्कुल हाई रखनी है और थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे कि ऊपर ऑयल दिखने लगेगा। तो ये देखिए मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें जाएगा प्याज और हरी मिर्चें। यहाँ हमने मोटी मोटी हरी मिर्चें यूज़ करी हैं। इन हरी मिर्चों का kadai chicken में काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। प्याज की भी अलग अलग परतें निकाल के इसमें डालेंगे तो नॉर्मल चिकन से इसका टेस्ट काफ़ी ज़्यादा अलग हो जाता है। अगर आपके पास मोटी हरी मिर्चें ना हो तो आप इसकी जगह पर नॉर्मल हरी मिर्चें भी यूज़ कर सकते हैं। अब हमारे पास मोटी हरी मिर्चें तो थी लेकिन थोड़ी कम थी, इसलिए हमने इसमें नॉर्मल हरी मिर्चें भी डाली हैं। इन चीज़ों को मिक्स करने के बाद इसमें दही जाएगा। दही को पहले अच्छे से विस्क कर लेना है, फिर इसमें डालेंगे। तो यहाँ हमने लगभग फोर टेबल स्पून फ्रेश दही डाला है और अब इसकी अच्छे से भुनाई करनी है।
अगर आप यहाँ पे खट्टी दही यूज़ करेंगे ना तो आपकी पूरी ग्रेवी का टेस्ट खराब हो जाएगा, इसलिए फ्रेश दही का ही यूज़ करना है। तो ये देखिए चिकन अच्छे से भुन चुका है और इस तरीके से ऑयल दिखने लगा है। तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। अगर आप चाहें तो इसमें पानी डालना स्किप कर सकते हैं, बट हमें थोड़ी ग्रेवी रखनी थी तो इसमें हमने पानी ऐड करा है। अब इसमें बनाया हुआ karahi masala जाएगा और यार इसके बाद तो बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और अब तो बिल्कुल भी भूख बर्दाश्त नहीं हो रही है। क्या आपके साथ भी ऐसा होता है कि खाना बनाते बनाते भूख लग जाती है? मसाले को ग्रेवी में मिक्स करके इसे ढक के मीडियम फ्लेम पे चिकन के गल जाने तक इसे पकाना है। तो लगभग चार से पाँच मिनट पकाने के बाद चिकन अच्छे से गल जाएगा। इसमें बारीक कटे हुए अदरक के जुलियंस डालेंगे और आपका kadai chicken बन के तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए क्या ज़बरदस्त बन के तैयार हुआ है। इसे गर्मा गर्म सर्व करते हैं। ग्रेवी को आप अपने टेस्ट और रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं, बट ये चिकन कढ़ाई बहुत टेस्टी बनती है। तो एक बार ज़रूर बना के ट्राई करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में ताकि वो भी बना के ट्राई कर सकें। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें एंड ऐसी और रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.